आप और एक्सप्रेस स्पेशल के साथ मैं हूँ रश्क गौरी चलिए शुरूराओत करेंगे बलरामपूर से बलरामपूर से बलरामपूर जले के समुदा एक्सवास्ते केंद्र कुस्मी में अच्छा है महीनिस से एक्सवे मश्यून खराब हैं जिसकी वज़े से मरीजों को सामना करना पड़ी रहा है और इस समुन एक्सवास्ते केंद्री पर कई गाव के लोग इलाज के लिए निरभर हैं किसी मरीज को एक्सरे कराने के लिए उसे करीब 40 किलोमीटर दूर शंकर गर या फिर अंभी कपूर जाना पड़ता है इदा सामुदाइक्स वास्ते केंद्रे प्रबंधन एक्सरे मशीन को ठीक कराने को लेकर कोई सुध लेने के लिए ही तैयार नहीं है परिशानी हो रही है लेकिन इसके लिए नया एकस्रे इंस्टॉल होने का परक्रिया वो चलू हो गया है वो जल्दी नया एकस्रे मिल जाए गा विवाग ये सपोर्ट बहुत अच्छा मिल रहा है और जल्दी से ही हमको नए एक्सरे मिल जाएगा उसके लिए हमने डिस्ट्रिक अथारिटीज को भी बता दिया हूँ और वो भी जल्दी इसे प्रवाइट करा देंगे सुनील पासवांच हो गए है संबादाता बलवरामपूर से इस वक्त हमारे साथ सुनील कब से एक्सरे मश्वीन खराब है जी मैं बता दू कि समधाएक स्वास्केंद कुश्मी का छे मां से एक्सरे मश्वीन खराब पड़ी हुई है अहीं मरीज काफी परसान परशानियों का सामना करना पर रहा है और जब कि कुश्मी स्वास्केंद में कई गाउं के लोग इस कुश्मी समधाएक स्वास्केंद में आते हैं इलाज कराने और इसी पर निर्भर भी राते हैं अगर इनको थोड़ा भी चोट लगती है तो एक्सरे करवाने के लिए चालीस किलिमीटर संकर गड़ या तो फिर अमें तक जो एक्सरे मश्वीन खराब पड़ी हुई है और जो बाइठ हम अधिकारी की डॉक्टर की देख रहे हैं सुन रहें दर्शकों को बता रहें वो क अधिकारी करमचारियों की इसकी जानकारी रहते हुए भी अभी तक 6 माँ हो गए हैं लेकिन अभी तक इसके ऊपर कोई कारवाही ने की गए ना एक्सरे में को बनाया जा रहा है तो क्या दिक्कतारी हैं तो क्योंकी जो डॉक्टर साहाब है उनसे जब आपने सवाल किया तो नोंने बाइट में इस बात का जिकरी किया कि सहीयोग मिल रहा है बहुत जल्द X-ray machine को install कर लिया जाएगा जब सहीयोग मिल रहा है तो अभी तक installation का जो काम है वो क्यों नहीं हुआ उसका लाग मरीजों को क्यों नहीं मिल रहा है फिर BMO से हमारी बात हुई ठीक BMO का काना है कि जब X-ray machine खराब होते और बीच में कोंड लॉक्डाउन की वज़जा से अभी तक एहकाम ने होने पाई है हमीसा जब भी बात वोती है तो उन्होंने कोरोना के उपर चाल दिया जाता है कि लॉक्डाउन होने के वज़जा से अभी कुछ किया नहीं जा रहा है पास में जाथे हैं तो इस वक्त हमारे साथ ऑपका हमारे साथ जोडने के लिए बसंद चीजिए कब से एक्से मश्वीन ख़राब है पर अब यह दो मेहने लॉग डाउन के चलते हैं हमारे जो मेडिशीन हेल्सकेर सर्वीज जो होता है इसको बनाने का यह लोग तिन चार बार इस बड़ दर्मान यहाँ है उसको सुधारने का प्रयास किया अल्टिमेटली इन्होंने अब उसको कंडम खोशिद कर दिया है नहीं अल्टिमेटली अब कंडम खोशिद किया है अब नई एक्सरे मशीन आएगी फिर उसको इंस्टॉल किया जाएगा इस दिती आप लोगों को पहले से भी पता थी जिम्मिदार पद्पे हैं सीमचों हैं आपको तु तो तमाम आपके अंडर में जाने कितने पीस दो leftover हो गरते हैं अब रही है झान तो इसको कंडम घोशिद करने में इतना वक्त क्यों लग जब चार बार उसको रिपेर किया गया और उसके बाद भी जब ठीक नहीं हुई फिर लॉक्डाउन आ गया फिर तमाम चीजें कहीं ना कहीं इस लेट लटीफी का खामयाजा तो उन गरी उस गरीब तपके के मरीजों को भूगतना पढ़ रहा है जिनके खाने के लाले पढ़ रहे हैं और जिनको 40 40 50 और 60 किलो मीटर दूर जाके एक्सरे करवाना पढ़ रहा है या को आप लोग नो आल्टरनेट विवस्ते इस तरह से कि कि किसी प्राइविट पाफलोजी बे एक्सरे करवा लिया जाए और उ कि करें अभी मैंने में सीजिय में से नहीं मतीन आने वाली है खिक है आप बसंची हमारे साथ बने रही है इस वक्त हमारे साथ विकेश साहू जी जुड़ गया है जो भातिय जुनता पार्टी यूवा मोचा के जिला अध्यक्षा है विकेश जी क्या हो रहा है पंदर साल ड कि पंदरा सालों के भारती जनता पार्टी के सरकार के दौरान ही इस आधिवासी वनांचल छेत्र में यह हॉस्पीटल को समस्त सुईधाय मुहया कराई गई और जब से यह कांग्रेस की सरकार जब से गठा हुई है हमारे साथिसगर में जब से हमारे यहां कि कुस्मी के अस कि अधिवासी दिनों पहले का घटना था कि हमारे यहां से एक्षरे मसीन खराब होने के विसय में मैंने बीमो साथ से भी बात किया था वो दो महने पहले भी इसी विसय को बोले थे कि एक महने के अंदर नई मसीन आ जाएगी ठीक है यह हमारे साथ डॉक्टर बसंत जोड़ कर दिया है दो महीरे बाद आप वही स्टेट्मेंट रटा रटा रटाया नहीं इसमें प्रक्रिया में थोड़ा सा एक डिर मान टाइम लगता है मेडम सीजी में के लिए तो अब होई गया है अभी आप तक बता दीजे आज 15 अक्टूबर है कब तक इंस्टॉलेशन हो तो दो तीन चार और च्छे महीने का होता है सर इसलिए मतलग 15 नवंबर तक होगा और 15 नवंबर तक जो इन गरीब जो मरीज हैं इनका जो पैसा एक्सरे के लिए और आने-जाने में खर्च हो रहा है उसको कौन वहन करेंगा सर अपन अल्टरनेट विश्थ करना है उसको त आप लोगों को तो पहले से ही जो विवस्था है वो कर लेनी चाहिए थी सर प्लीज इस तरह ध्यान दीजे धरती पर आप लोगों को भगवान कहा जाता है सर अगर जिस विवस्था की बात आपने की है अगर वो विवस्था नहीं होगी तो हम आपसे फिर पुना सवाल करेंगे बहुत शुक्रिया बसंजी जोडने के लिए विकेस बहुत शुक्रिया सहीयोगी जोड़े हुए थे उनका भी शुक्रिया